जय माता दी दोस्तों, आने वाली वट सावित्री व्रत के लिए आप सभी माताओं बहनों को ढेर सारी शुभकामनाएं। भगवान श्री हरि विष्णु आपकी जोड़ी हमेशा सलामत रखें और आप जीवन पर्यंत अपने पति की लंबी आयु के लिए वट सावित्री का व्रत करती रहें, यही कामना करती हूँ। और इसी कामना के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ पीरियड्स के बारे में। बहुत सारी ऐसी बहनें जिनको पूजा के समय पीरियड्स जो है वो आ जाते हैं, तो उनको श्रृंगार जो है वो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, साथ ही साथ पूजा जो है वो उन्हें किस प्रकार से करनी चाहिए, आज के वीडियो में संपूर्ण जानकारी जो है वो आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले अगर बात करूं वट सावित्री व्रत की, तो ये जो व्रत है वो पूरी विधिवत रूप से 6 जून को दिन गुरुवार को पूरी विधिवत तरीके से रखा जाएगा, मनाया जाएगा। सुहागन महिलाएं अपने पति की दीर्घायु के लिए इस व्रत को पूरे श्रद्धा भाव से रखेंगी। अगर आपको पीरियड्स मासिक धर्म आ गया है तो आपको परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है, क्योंकि ये एक सर्कल है और ये आना ही आना है। बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है क्योंकि ये एकदम से नेचुरल है। अगर आप पूजा या व्रत करती हैं तो किस प्रकार से करना चाहिए, श्रृंगार किस प्रकार से करना चाहिए, तो सबसे पहले श्रृंगार की बात कर लेते हैं। पूरे साल भर में ये व्रत आया है, तो इस व्रत में जो श्रृंगार है, भले ही आपका पहला दिन है, दूसरा दिन है, तीसरा दिन है, चौथा दिन है, जो भी दिन है, आपको श्रृंगार से दूरी नहीं बनानी है, क्योंकि पूरे साल में इस व्रत को हम कर रहे हैं। तो आप बाकी सामान जैसे मान लीजिए कि बिंदी हो गई, चूड़ी हो गई, या जो भी श्रृंगार का सामान है वो आपको ज़रूर धारण करना है। स्नान जो है वो अच्छे से कर कुरा के फिर आपको जो भी श्रृंगार है वो आप ज़रूर धारण करें। ऐसा ना करें कि आपको पीरियड्स आ गया तो आप जो श्रृंगार है वो ना करें, क्योंकि आपके पूरे एक साल में ये जो व्रत है वो आया है सुहाग की लंबी आयु के लिए, तो आपको जो व्रत है वो ज़रूर करना है, जो श्रृंगार है वो ज़रूर करना है। हाँ, कुछ चीज़ें जो हैं वो आपको नहीं छूनी है, जैसे कि आपको पीरियड्स के दौरान अपने जो सिंदूर है, जो मान लीजिए सूखा वाला सिंदूर है, वो आपको अपनी मांग में नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पवित्र होता है। तो आपको जो सिंदूर है वो लिक्विड वाला लगाना है, आपको जो सूखा वाला सिंदूर है वो अपनी मांग में नहीं लगाना है। कब लगाएंगी, मान लीजिए कि आपने किसी से सिंगार चढ़वा दिया है, या मान लीजिए आपने किसी से चढ़वा दिया है, कोई सिंगार जो है वो आपको दे दे गया है, तो वो आप अपनी साड़ी के पल्लू में बांध के रखें या आप किसी अच्छी जगह पर रख दें। फिर जब आप शुद्धिकरण की अवस्था में हो जाएं तो फिर आप सूखा वाला सिंदूर जो भी चीज़ें हैं वो आप धारण कर सकती हैं। ऐसी अवस्था में आपको सूखा वाला जो सिंदूर है वो धारण नहीं करना चाहिए। बाकी जो भी चीज़ें आप करना चाहती हैं वो आप धारण कर सकती हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी जो है वो नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपको श्रृंगार की चीज़ें छूनी नहीं है, आपको पहनना नहीं है, तो आप सिंदूर को छोड़ के बाकी सारा जो सुहाग है वो कर सकती हैं। और सिंदूर जो है वो लिक्विड वाला लगाएं, ऐसा नहीं है कि आप सूखा वाला नहीं लगा सकती हैं तो आप जो गीला वाला है वो ना लगाएं। आप गीला वाला जो सिंदूर है, जो लिक्विड है वो आप लगा सकती हैं।
साथ ही साथ अगर ये करना संभव है तो आप किसी से श्रृंगार की चीज़ें जो है वो वट वृक्ष के नीचे ज़रूर चढ़वाएं और वो चीज़ें जो है वो संभाल कर रख लें। फिर जब आप शुद्धिकरण की अवस्था में हो जाएं तो आपको जो सिंदूर है या जो भी चीज़ें आपने बिछिया वगैरह चढ़वाई है वो ज़रूर धारण करें, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। साथ ही साथ अगर आपका पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा दिन है तो आपको पूजा जो है वो नहीं करनी है, क्योंकि देव की पूजा होती है। जैसे वटवृक्ष में भगवान श्री हरि विष्णु, भगवान ब्रह्मा जी, भगवान महादेव का वास होता है, तो देव की जो पूजा होती है वो सातवें दिन से प्रारंभ होती है। तो आपको पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे दिन पूजा जो है वो नहीं करना है। लेकिन अगर आपको लगता है कि पांचवें दिन आप पूरी विधिवत रूप से साफ सुथरा हो जाती हैं तो आप ऐसे में पूजा कर सकती हैं, देव की भी पूजा आप कर सकती हैं। अगर आप अपने में एकदम से श्योर हैं कि आप पूरी तरीके से शुद्धिकरण की अवस्था में हैं तो आप वट वृक्ष के नीचे जाकर पूरी विधिवत तरीके से पूजा अर्चना जो है वो कर सकती हैं। जो बहनें, मान लीजिए बहुत सारी बहनों के ये भी प्रश्न आते हैं कि दीदी घर में कोई नहीं, हम क्या करें, तो आपको परेशान नहीं होना है। वट वृक्ष का जो फल होता है वो मंगवाना है, चने और जो वट वृक्ष का फल और चने बैठ के अच्छे से निगल लेना है। आप अच्छे से स्नान ध्यान जो है वो करके, श्रृंगार की चीज़ें जो है वो करके, उसके बाद आपको जो बाकी पारण है या जो भी चीज़ें आप खाते हैं वो बाद में ही खाएँ। आपको पहले चने और जो वट का फल होता है वो निगला जाता है और उसके बाद ही जो व्रत का पारण है या जो भी चीज़ें आप खाना चाहते हैं वो खाएं, क्योंकि जो पति के, सावित्री जी के जो पति के प्राण हैं वो चने के रूप में ही मिले थे। तो इस व्रत को अगर आप कर रही हैं तो ये नियम जो है वो आपको ज़रूर करना है, भले ही आप मासिक धर्म में हैं, भले ही आप जिस भी अवस्था में हैं, आपको ये जो नियम है वो ज़रूर करना है। और अगर आपके घर में कोई और दूसरा, मान लीजिए देवरानी जेठानी सास या जो भी अड़ोसी पड़ोसी व्रत करते हैं, तो आप उनसे अपने पूजन की सामग्री बनवा के उनके हाथ चढ़वा भी सकती हैं। ऐसा करना संभव नहीं है तो आप श्रृंगार की चीज़ें उनसे चढ़वा सकती हैं। अगर कुछ करना संभव नहीं है तो आप अपने बच्चों से भी या अपने पति से भी या अड़ोसी पड़ोसी मोहल्ले की जो भी औरतें पूजा करने जाती हैं उनसे आपको जो वट का फल है वो ज़रूर मंगवा लेना है। और चाहे आप शुद्धि की अवस्था में हैं, चाहे अशुद्धि की अवस्था में हैं, जो व्रत है वो तभी पूर्ण होता है जब चने और जो वट का फल होता है वो निगला जाता है। तो अगर आप शुद्धि की अवस्था में हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अगर आप अशुद्धि की अवस्था में हैं तो आपको वट वृक्ष का फल जो है वो मंगवा लेना चाहिए। चने और वट के फल के जो है वो निगल के इस व्रत को आपको संपूर्ण करना चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत ही अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर आपके मन में अभी भी कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर पूछिए, और वीडियो अगर पसंद आया है तो आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।